बिहार में दूसरे फेज शिक्षक बहाली की घोष्टना हो गई है यानि BPSC चेर्मेन अतुल प्रसाद ने तारीक का भी एलान कर दिया है सिधी बात्यूत करेंगे हमारे साथ BPSC चेर्मेन है अतुल प्रसाद सर क्या लग रहा है कि जो आपने रिकॉर्ड वराया है सबसे बड़ी बहाली का अपना रिकॉर्ड एक वर फिर से तोड़ेंगे क्या अभी यह तो नहीं कर सकते हैं कि हम तोड़ेंगे ही तोड़ेंगे लेकिन जो जैसी संभावनाएं हैं उसके हिसाब से में बता दूँ कि परिक्षा तो हम लोग संभावित थी है साथ आठ नौ दस दिसंबर और हम लोग का बेशक प्रियास रहेगा है कि इस बार हम लोग ज़्यादा तेजी से परिक्षा फल भी दें क्या है सेडूल यह अपने त्यार किया है क्या है क्या है क्या हम चाहें कि जो अभिर्थी हैं दर्शक्त हैं हम लोग इसमेर निबंधन एवं भुकतान जो हम लोग कराएंगे प्रारम करनी थी पांस से लेकर 14 तारिक तक निबंधन कर सकते हैं और विलम सुलक के साथ वह 17 त करने में काफी विलम हो रहा था काफी दिक्कते आरे थी उसमें वेबसाइट दो दिन के लिए क्राश कर गया था तो इस बार हम लोग ने कहा कि पहले अपनी बंधन कर लें अपना पेमेंट कर दें वह पार्ट कंप्रीट हो जाता है और उसके बाद आपने आराम से आप कैसे ऐसे देख रहा है है कि पिछले बार साथ पेपर ऐसे थे जिसमें टी टी ज्यादा थे धि Beim Uh Het उसमें तो सब्ढ़― अभ्यर्थी-जाद Hi a hur यह यह कछना तो संभव नहीं होगा कि कितने होंगे लेकिन अनुमान लगा जा सकता है कि जितने संख्या में फिसले बार प्राइमरी में इस बार उतनी संख्या में हो सकता है कि Middle School में और 9 10 और 11 12 में फिसले बार से ज़्यादा होंगे टेक्निकली जानना भी जरूरी है कि 628 में डीलेड कौन सामिल होंगे सीटट वाले कौन सामिल होंगे और बीएड वाले तो शामिल हो ही रहें तो यह तरह समझा देजिए यह जितनी तरह के वराइटी है इसमें इसका सबको इसका ज्यान हो जातो वह अपने आप में एक बहुत बड़ी उपलबदी हो जाएगी उसके ल और उसमें बदब डिप्लोमा इन इलिमेंटरी एजुकेशन प्रस्टिक्शन के लिए और उसमें सीटेड पेपर टू देना है और फिर हाई स्कूल में तो फिर आप जानते ही हैं कि उसमें बीएड और ग्राजुएशन होना है तो ऐसी स्थिती में आप देखें कि मिडल वाले भी हो सकते हैं इसमें इसमें ऐसा कोई बंदन नहीं है कि बिएड वाले नहीं हो सब्सक्राइब और जानकारी यह जरूरी है फी तो एक लाख भी सजार क्या लग रा है वो कब पुड़ा करेंगे गया देखिए जो ट्यार स्य वंअ हमें बताया है कि अभ्यार्टियों की संक्या कई विशे होम इना डिकान्स उसे में अभ्यार्टियों की संक्या कैसी काफी कम थी तो उस उसमें 125 की वेकेंसी नहीं आएगी क्योंकि आपने देखा होगा कि 125 में काफी टफ कंपेटिशन था ट्यारी वन में और उसमें जो भी वेकेंसी होगी वह बहुत ही सिमित और वह डिव्यांग जन वाला होगा या कुछ रिजर्व कैटिकरी वाले होगा बहुत सिमित वेकेंसी बाकी सारी वेकेंसी तो टीरी वन में भर गया उसमें दिल से आप चाहते भी होगा कि 125 का वेकेंसी दे उनके साथ हम क्यों स्वतेला व्योहर करें लेकिन ऐसा हुआ नहीं जो आपको मिला है उसी गया अधार पर आपकर रहे हैं लेकिन ऐसा लग रहा है कि अब जो सप्लिमे रिजर्ट भेजा और चाहिशाज भाग को अब हम रहे हैं नहीं जो सकते हैं तो एक लाग वीच जाजार से ज्याधा जाही नहीं सकते हैं अब डॉक्मेंट वेरिफिकेशन में कुछ लोग वहां पर ड्रॉप आउट हो जाएंगे आप संट हो जैंगे उसके अड़ावा ज करेंगे और जब इसको भर लें इसके बाद वह अगर कोई जाएगा। जिसको हम supplementary results नहीं भर पाएंगे माले यह candidate ही नहीं मिल रहा है तो वैसी हालत में वो फित TRE2 में pass on होगा का इशारा काफी मैं बेहतर बता रहा है कि supplementary results आप बड़ी संख्या में दे रहे हैं कि अभी हमारे पास आखरे तो नहीं आए हैं लेकिन जो मुझे लगता है जैसे कि दो तीन हजार करीब होंगे जो multiple results वाले हैं तो multiple results के कारण से जो dropouts हुए उसके करीब 2-3,000 होंगे और उतना ही समझ लें आप जो document verification में कितने लोग चांटे हैं उसके लगबग उसके आसपास में रहाएगा अनुमान है यह तो फाइव में भी हो सकता है क्योंकि dropouts तो चुकि अगर माले किसी को primary में हो गया high school में भी होगा तो high school में चला गया primary छोड़ दिया dropouts तो किसी में भी हो सकता है यह तोफा देंगे या शिक्षा व्याग की रिक्तियां लग रहा है कि छटके बाद आएगी तो आप supplementary result देखिए हम लोगोंने basically utilitarian theory को अपनाया है अधिक से अधिक लोगों को अधिक से अधिक लाब इसमें एक लाग सत्रहजार के vacancy एक लाग भी से रहनों दिया इतनी बड़ी संख्या में हम लोग लोग अभियतियों को लाब दिये उनका परिक्षा फल दिया इसलिए हमारी यह टॉप राइट थी लेकिन लोगों को यह नहीं भूलना चाहिए कि यह आयोग सिक्षक बहाली के लि प्राइटी हम लोग करेंगे जो हमारे महत्पून परिक्षा है जो कि लंबे समय से लंबी चला रहा पहले उसको दूर करें सप्लीमेंटरी डिजर्ट उसके बाद होगा वैसे भी हमें कभी सप्लीमेंटरी का आकड़े नहीं आया है कितनी वेकेंसी क्रेट हुई वह हमें ज कुझा सब्भावना रखेंसी बनने कंप्यूटर साइंस की जो शिकायते हैं वह अमोमन इस बात को ले करके है कि एस टी जो बाहर के लोग है वह आ गया जबकि इस विशे पर मैंने पहले भी सपस्ट किया कि स्टी इटी में जो शर्त रखा गया था वो शिक्षाविवाग का था वह आयोका नहीं है और उसको आयोक की परिक्षा से कोई लेना दना नहीं है अगर किसी अभ्यर्थी के पास में एक स्टी इटी के का प्रमान पत्र है तो वो जास तरी के थाा है आजायग तरी के सांसिल किया गया इसको हमको नहीं देखना हमें तो ऐसे वह नहीं देखना है कि दी वी तो अभी सिछाविवागी कर रहे है तो इसलिए उनके सथर्ज पर देखना एक जोरुमा मैं है बैक्राउन बता दूं की से एस 75029 में यह पिछली परिक्षा में जितनी बड़ी चुनाटियां आपके सर पर थी आपने सब कुछ पेस्स किया रिजल्ट भी दिया क्या लग रहा है कि इस बार बहुत कुछ सबक मिला होगा और बहुत कुछ नया करने के योजना होगी अप कि ने कि चीजिवों को हम लोग ने देखा कि चीजों को हम लोग चुभी पहली बार कर रहे थे जैसे हम लोगो ने इतने विराइटी जहीं जो था रिजल्ट से 43 पेपर्स थे टोटल और पर इसको जैसे डिस्ट्रिक्ट को भी देना था तो नैचरूए इसको बैना पहली बार बना रहे थे हम लोग उसको उसमें भी हम लोग स्ट्रगल कर रहे तो वह भी चुनाती थी हम लोग के लिए कि सौफ़वेर को ठीक करना मैनुली उसको क्रॉस वरिफाइब करना तो सुभाविक है कि काफी ज्यादा वर्क लोड था और काफी महनत पड़ा इसमें ल कहां पर भेरती किस तरह से गलती करते हैं तो हम अपने जो जैसे मैंने बताया कि गलती सब्जेट कर्मिनेशन की गलती सीडी की गलती तो इसकी गुंजाइसी नहीं रहे वहां पर गुंजाइसी नहीं रहे उसका हम लोग ने कुछ प्रावधान किया है ताकि हम जब रिजल करेंगे सितनी हैं हम लोग कुछ गुण्जाइस यह कर रहे हैं कि अभ्यर्थी को उसको भरने की जरूत ही नपड़े मतलब कि उसको subject combination भरने की जरूत ही न पड़े उसको series भरने की जरूत ही न पड़े जो उसने आवेदन में जो दे रखा एक subject combination वही automatically उसको system वही लेगा तो उसको भरना ही नहीं है और उसने क्या भरा है अपना आवेदन में वो उसके admit card में print हो जाएगा appearing candidate वाले भी हम लोगों को एक अच्छा सबक मिला क्योंकि appearing candidate के साथ एक कटनाई यह है कि अगर वो appearing के हम लाओ करते हैं तो उसका result और उसका certificate आने के लिए हमको प्रतिक्षा करना पड़ता है और अगर हम उसकी प्रतिक्षा करते हैं जैसा इस बार में लोगों देखा कि सीटेट के भरी संख्या में लोग फेल कर गया सुभाविक है कि ऐसे अभियरती लोगों ने अपना certificate जमा नहीं किया अब उनने जब certificate जमा नहीं किया तो हम कब तक प्रतिक्षा करें उनके लिए तो नाच्रली उनको हमको मेरिट लिस्ट हम लोगों बनाएंगे ही बनाएंगे और डीवी में हम लोग भेजेंगे और डीवी में वो छटेंगे इस बार भी वेरिफिकेशन अब करा रहे हैं क्या नहीं इस बार हम लोग वरिफिकेशन नहीं कराएंगे क्योंकि हम लोग ने पाया कि जो बिना प्रसासी विभाग के पदाधिकारियों जो जानकार है और उनके जो टर्म्स अंड कंडिशन से विभिन परिक्षाओं के जैसे आपने देखा के स्टीटी है दोजार उनीस फिर द लगाया गया कि यह तो वैसी स्थिती में इसकी तो सभी चीज की जानकारी सिक्षावी भाग कोंई है कि बिना सिक्षावी भाग के दीवी में इस वाद परिक्षा के बाद से पहले रिजल्ट के बाद BPSC कोई वेरिफिकसन नहीं करने वाला रिजल्ट देगा बस देखिए हम लोग इस बार भी हम लोग ने जो डीवी कराया हमने पहले भी कहा कि उसकी आकुरेसी हंडेड परसंट नहीं थी क्योंकि यह डी संट्रलाइस तरीके से हुआ था और जब भी ऐसे बड़ी संख्या में होगा तो कभी भी हंडेड परसंट आकुरेसी नहीं लेगा मुल्टि लेयर फिल्टरेशन की जरूत पड़ेगी और इस बार भी वैसे ही होगा हम लोग अपने स्टर से मेधा करम के हिसाब से कंडिशनल रिजर्ट देंगे और सेके उसके बाद नेक्स स्टेप में जो फिल्टरेशन होगा वो फिल्टरेशन होगा सिख्षाई भाग के द्वारा बिल्कुल सभी प्रकार की तैयारिया है और निश्चित रूप से आप लगातार प्रयास में हैं भी आपने बेहतर पढ़िणाम दिया भी है हाला कि वेरिपिकेशन को लेकर आपने जो डाउट है उसको भी क्लियर किया है जो अभियरती समझ रहे तो आपने पाट टू पाइट बताया है एक चीज मुझे जानना जरूरी है कि अभी जो सोसल साइंस का जो रियल्ट रहा है खासकर उसमें समाजिक विज्ञान में देखा गया है और जो सप्लिमेंटरी रिजल्ट आ रहा है क्या सोसल साइंस की संभावना है कि देखिए जो मैंने बताया है कि साथ विस एसे थे जिसमें कि अभियरतियों की संख्या जादा आती अब कॉम्पेटिशन वहीं थ उसमें सोसल साइंस पूर्टा कंप्यूटर साइंस पी और सुभाविक है कि ऐसे ही विशेयों में है कैंडिट्स जो सफल हुए है वो बेटी इन वेटिंग है उनको उमीद है कि अगर सप्लिमेंटरी रिजल्ट आएगा तो उनका चैन हो जाएगा बाकी विशेयों में तो क्यानेट्स ही कम थे तो कोई बचे हैं नहीं कितना कटफ डाउन कर सकते हैं कुछ ऐसा लग रहा है कटफ डाउन करेंगे या क्वालिफाइंग मार्स पार करने वाले जो है वो सफल हो जाएंगे अब लग रहा है अभी जो रिजार्ट थे सप्लिमेंट देखिए चूंकि य वैसे इंटर्णार करना बेकार होगा जो अभी कटफ है जो भी कटफ नंबर है उसमें काटेगरी वाइस आप देखे होंगे कि उसमें टाइब रेकर भी लगा होगा उसना डेट ऑब बर्स उसमें दिया गया हो मतलब है कि उसी नंबर पर एक सधिक लोग है और उसमें से इतनी वैकेंसी उसमें आएगा उसके हिसाब से मुझे नहीं लगता है कि एक नंबर से दो नंबर से अधिक नीचे जाएगा किसी बिश्य में चांस है कि नहीं कटफ आपका डाउन करने का जो आपका प्रोपर कटफ है जो आपने सोचा है उसको आप ले जाएंगे वही मैं बता रहा हूं कि अगर वेकेंसी में ज्यादा ड्रॉप आउट्स या डिस्क्वालिफा ज्यादा संख्या में अगर होता है तब वो नंबर नीचे गिरेगा नहीं तो हो सकता है कि जो कट आफ है उसी कट कट आफ पर टाइब्रेकर के कारण से कुछ लोग इन वेटिंग ऑलेडी हो सकता है कि उसी नंबर पर तो उसी नंबर पर रहा जाएगा अब सबकुस साफ हो गया और गांधी मैदान में इतने लेकिन पूरा बिहार और देश कवा बना गांधी मैदान के समारोह का अंदर से अब गर्व की अनुभूती हो रही है कि जो हडल बहुत बीच विच में आया उसको हमने पार कर लिया अब नया इतिहास लिखेंगे यानि छोड़ो कल की बातें कल की बात पुरानी नए दौर वह हमे नई लिखेंगे मिलकर नई कहानी ऐसा लग रहा है क्या कर देखिए आयोग सब्सक्रण हुआ कि लुगार की अबिदन नहीं और वह और उसरकारी कारिकरम था तब कि अभ्यर्ति की निगाहें आपको तलाश कर रही थी गांधी मैदान हमें निस्पक्ष रहना है हम सरकार से सुतंतर है उनके हधिन नहीं है और सरकार बीने पहले इबताया था कि सरकार भी इस बात को बख़ूबी समझती है और हम भी अपने अपने सीमाओं को समझते हैं और इसलिए हमारा हीं वहां पर जाने की कि आवा सकता थी और नहीं कोई वह आमिंद घृ सब्सक्राइन की हमने सब्सक्राइब थी हम एक सोतन तनित हैं और हमने अपना काम किया और यह बात जैए कि जो कल की बातें अलगे की बाति का रहें आक्चुली मुझे कल किसी ने मुझे बड़े लोग ने ही मतलब नजीर वर्ड से मुझे कहा कि आपने एक नजीर बनाया तो मैंने स्वचा कि मैं भी जाद देखनू मेरा भी उतना ग्यान पूरा नहीं है तो नजीर शब्द का मैंने अर्थ ढूना अक्षब आर्थ क्या होता है तो मैंने पाया कि ये आप भविश्चे के लिए एक आपने एक एक्जाम्पल सेट कर दिया नजीर का मतलब वो होता है तो मैं समस्जता हूं कि जो ये बाते जिन्हों ने कहा मुझे जो बढ़ाई दिया और कोई अच्छे जगर से आप समझ सकते कहां से बढ़ाई मुझे मिला होगा यह तो वही मेरे लिए गौरप की बात है इतने घरों में रोजगार मिला इतने अभ्यर्थी जो है आज मैं जो ब्रेंड्रेंज समस्या थी बिहार की जो पलायन लगातार जारी था लग रहा है कि वो जो रफ्तार है उसमें भी कमी आएग आरोग प्रतियारोग तो लगते रहेंगे सरकायर पर आयोग पर विभाग पर लेकिन लग रहा है कि अब जो है अफ्तार में कमी आएगी ब्रेंडर है तेक्ष्श्य सिरक्ल इन सिक्ष्व कि घुन्वत्ता को मामला है वह एक्ष्श्य सर्क्ल ये है कि चुकि सिक्षक अभी अच्छे नहीं हैं जिसलिए चातर भी अच्छे नहीं होंगे चुकि चातर अच्छे नहीं होंगे तो अभिर्थी अच्छा कहां से होगा अभिर्थी अच्छे नहीं होंगा तो फिर शिक्छा कहां से अच्छा होगा जो यह आप हम द हालेría हैं पिछले बार भी आप से बाचीत होई थीまだ आप को रखना मेरे शिक्षक अभियर्थियों सम्हाल के तो यह आपने कहा था हम चाहते हैं कि इसी बात से जो है एक दूसरे फेज की बहाली को आगाज करें कि कुछ ऐसे मैं शेर के साथ ताकि जो मैं होसला है अभियर्थियों का वो मैं परवान पर हो और लगे कि हां हम भी बहाल हो रहे हैं देखिए अभी अभी भी कई जगहों पर तुफान तो अभी भी चली रहा है और अभी भी हम तुफान से जहली रहे हैं लेकिन मुझे और मैं समझता हूं कि जो आप लोगों ने भी कल जो उस दिन में दो तारीक कारेकरम में आपने जो सफल अभियर्थी जो को आपनों देखा होगा कई लोगों ने मुझे कहा कि उनके जो बॉड़ी लैंग्वेज थे उनका जो जो भरुसा उनका जो कॉन्फिडेंस था वो देखने लाइक था और उनसे बातचीत करके भी आप लोगों को लगा होगा कि ऐसे शिक्षक अगर आएंगे तो निश्चित अपना 100% दो और मैं चाहूंगा कि अभ्यर्थी भी अपना 100% कोई सॉलवर गैंग या कोई कदाचार करने का प्रयास न करें इमांदारी से दे मैं भी अपना का इमांदारी से कर रहा हूं आपसे भी उमीद करता हूं कि इमांदारी से दे बहुत-बहुत धन्यबाद हमारे साथ BPSC चेर्मेन अतुल प्रसाथ थे और तमाम पहलों पर इंहोंने बारी की से जानकारी दी है और एक तरह से जो इतिहास BPSC ने बनाया है उमीद करते हैं जब दूसरे फेज की जो बहाली हो रही है इसमें बेवाकी से BPSC जो है फिर से एक नया इतिहास बनाया आरोप प त्यारोप तो लगते रहते हैं लेकिन पहले से सबक लेकर जो है अतुल प्रसाथ ने बताया है कि बहुत कुछ सीखा हूँ और आगे जो है बहुत कुछ बदलाओ भी होगा और निश्चित रूप से बेहतर से बेहतर रिजल्ट देने की कोशिश करूँगा केमरावन धर्मबीर के साथ रजनीश कुमार निउस एटीन पतना